क्यूं चाह रही है जनता सलमान खान और कैटरीना कैफ की शादी करवाना हलो दोस्तो बॉलिगराज स्टूडियो से मैं हुसानिया सैफी आपके सामने एक नई वीजियो के साथ दोस्तो 5 जून को सलमान खान की मच अवेटेड फिल्म भारत रिलीज होने वाली है और जहां एक एक करकर इस फिल्म के पोस्टर्स रिलीज किये गए थे जिन से सलमान खान के इस फिल्म में होने वाले अलग-अलग लुक्स को रिवील किया गया था ठीक वैसे ही अब इस फिल्म के एक एक करके गाने रिलीज हो रहे है स्लो मोशन में चाशनी बनाने के बाद इस फिल्म का अगला गाना एथेया रिलीज हुआ है और महज अभी तो एक दिन भी पूरा नहीं हुआ महज कुछ ही घंटों में इस गाने ने 6 लाख व्यूस से जादा अपनी जोली में डालने है और इस गाने में केटरीना कैफ के जबरदस्त ठुमकों के तो लोग दिवाने ही हो गए है इस बात में तो कोई दो राए है ही नहीं के केटरीना कैफ को इंडस्ट्री के बहतरी डांसस में गिना जाता है और इस गाने से उन्होंने एक और बार ये बात प्रूफ कर दी है किस तरह डांस किया है मज़ाई आ गया और सल्मान खान और केटरीना के आपकी जो bonding दिखी है जो chemistry इस गाने में देखने को मिली है उस बात से तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि फिल्म में इनकी जोड़ी क्या कमाल करने वाली है और साथ ही गाने में एक और बहुत इंटरेस्टिंग से चीज़ देखने को मिली है सुनील ग्रोवर और सल्मान खान की बांडिंग ये बात हम देख रहे हैं बार बार जब फिल्म का टीजर आया फिल्म का ट्रेलर आया और जब फिल्म के अलग अलग गाने इस चोट चोट शोट जोट जोट शोट जोट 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 डाले है उसमें जहां भी सुनील ग्रोवर और सल्मान खान एक साथ स्क्रीन पर आ रहे हैं वहाँ एक चीज बहुत कॉमन सी देखने को मिल रही है कि सुनील ग्रोवर किस तरह से excited है जैसे ही सल्मान खान केटरीना कैफ को देखके रुख जाते है तो सबसे पहले सुनील ग्रोवर उनको पंच करते कि देखो देखो वो आ गई सामने तो मतलब इनकी जो बॉन्डिंग देखने को मिलेगी लग रहा है कुछ एक जैसे करन और जुन जैसी एक बहुत ही बढ़िया सा बॉन्ड हमें एक और बार इस फिल्म से देखने को मिल सकता है ये गाना देखकर तो ये बात लगी रही है जिस तरह से सुनील ग्रोवर हर बार हर बार केटरीना कैफ को देखकर इतने एक्साइटेड हो जाते हैं और सल्मान खान को बता दी कि देखो देखो वो आ गई तो ये काफी इंटरेस्टिंग से चीज लग रही है और साथ ही इस गाने से पता चल रहा है कि ये सन 1983 की बात चल रही है जब इंडिया ने वर्ल्ड कप जीता था और साथ ही महौल देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस ही साल हमें सल्मान खान और केटरीना कैफ की शादी देखने को भी लेगी लेकिन इससे भी जादा दिल्चस्ब बात ये है कि जब से गाना रिलीज हुआ है फैंस तो पागल हो ही गए है एक और गाना देखकर और उसमें इतनी जबरदस्त केटरीना कैफ के डांस को देखकर और सल्मान खान के साथ उनकी बॉण्णिंग को देखकर वहीं लोग कॉमेंट्स में कह रहे हैं कि भाई कौन-कौन चाहता है सल्मान खान और केटरीना कैफ शादी कर ले वो तो लिटरली वीडियो में तो हमें नजर ही आ रही है गाने में तो हमें इन दोनों की शादी होती भी नजर आ ही रही है क्या इस तरहां fans के pressure में आकर सलमान भाई ये फैसला लेते हैं या नहीं तो दोस्तों आपको ये गाना कैसा लगा हमने नीचे comments जो देखे हैं गाने के उससे तो पता चलता है कि लोग पागल हो चुके हैं इस गाने को देखकर और हर कोई इस गाने को forward कर रहा है अपने दोस्तों को कि भाई देखो सलमान खान का एक और नया गाना आया है और लोगों का कहना तो यही है कि इस गाने के साथ ही सलमान खान ने कुछ ही दिनों में record तोड़ दिया है अपने पिछले गाने कही तो देखते हैं और क्या धमाल मचाता है ये गाना स्क्रीन पर, आपको गाना कैसे लगा हमें बताइए नीचे कॉमेंट सेक्शन पर, बाकि इस फिल्म से जोड़ी कोई भी जाहनकारी आपको जाहनी है तो आप पूछ सकते हैं वो भी अब से नीचे कॉमेंट सेक्शन में, इस पर आपको जापको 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 ज झाल झाल